आज मैं आपके लिए धूनी अला बैट लेकर आया हूं, SS का, उसकी हम अन्बॉक्सिंग करेंगे यह वह बैट है, कवर में है, मैं इसको निकाल कर आपको दिखाता हूं, यह वह बैट जिसकी मैं बात कर रहा था, कवर से निकालने के बाद, बड़ यहाँ बैट है यह, धून दोनी का बैट है, यह जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें देख लिए है, नीचे इसका कर्फ थोड़ा सा, इसका जो टो है, वो थोड़ा कर्फ है, इसमें दोनी लिखा भी हुआ है, पहले इसे यह कंपनी से लिखके आया था दोनी, यह इस बैट की प्राइस है, 40,000 है, एक बार मैं आपको इसका सुरू से रिव्यू करकर दिखाता हूं, हेलो, जैसा कि आपने देखा, मैंने इसका पूरा दिखाया है, इसमें कुछ हलके लिके निशान यह पड़ गए है, क्योंकि मैंने इससे नौकिंग करी है, एक दो बार, देखने के लिए कि कैसा बैट चल ला है, उसी के बाल के निशान है, रेट रेट कलर के, बाकी यह इंग्लिश टेप भी लगवा लिया था, कि मनग कभी एजेस लगे तो तूटे ना, एजेस के, मैंने पहले ही से, जब मैंने बाट लिया था तभी, मैंने इसमें लगवा लिया था, यह इंग्लिश टेप, 40,000 रुपीस का बाट है, इसके में ग्रेंज आईए, हम लोग जो की बढ़िया बात है, बैट में 12 ग्रेंज बहुत अच्छी बात होती है, होना, इंग्लिश विलो बैट है, इसकी ग्रिप भी बहुत बढ़िया है, यह फेसलती नहीं है, बैटिंग कनने में, बहुत अच्छी ग्रिप होती है, इसका 2 आप देख सकते हैं, पूरा राउ हुआ है, आपने इसको देखा होगा, वल्ड कप में एक दो बार धुनी ने खेला है, इसे ही बैट से, से बैट है, और यहाँ पर साइड में हम लोगों को स्स, यहाँ पर S का साइन देखने को मिल ला पा है, स्पाइन भी बहुत बढ़िया है, इसका जो की आप देख सकते ह और बात करते हैं इसके हैंडिल की, तो हैंडिल इसका जो है, वो इधर से राउंड है, यहाँ से राउंड है, और यहाँ से सरकुडर है, राउंड है, यहाँ से यहाँ से थोड़ा ओवल है, इसमें ग्रिप करने में बहुत आसानी रहती है, अगर इस टाइप का अगर उपर हम लोग को यहां बैट के उपर देखने को मिल जाता है SS का लोगो SS short handle bat है यह best never stops लिखा हुआ है इसमें और इसका blade भी बहुत चोड़ा है आप देख सकते हैं बहुत चोड़ा blade है इससे मैंने knocking की थी बहुत बढ़ी हा यह चल दा था नौकिंग में बहुत अच्छी से sound बहुत अच्छा रहा था यहां पर मिडल में पर यह बैट थोड़ा सा weighted है ज्यादा थोड़ा weighted ज्यादा यह बैट इसको मैंने लिया था इसको तो मैंने इसका जो blade हो भी काफी चोड़ा है बढ़िया बैलेंस इसका बहुत बढ़िया है पूरा मिडल में बैलेंस है यहां से हम लों का stroke बहुत अच्छे लगते हैं से weighted है थोड़ा सा इसका यही बस एक fault है बाकी बहुत बढ़िया बैट है sticker इसका बहुत बढ़िया है और यहां से आप एक चीज़ देख सकते हैं पर इसका sticker थोड़ा साया से निकलना है एक सिकंड मैं focus करकर गाता हूं यह रखिये हलका साया से फट गया है यह वह कोई बात नहीं स्टिकर का हम लोगों को इतना वह नहीं है grip इसकी एक बात है इसकी grip भी बहुत अच्छी है थैंक्यू फॉर वाचिंग अगर वीडियो पसंद आयो तो इसको लाइक करिएगा और आपको इस बैट में क्या चीज सबसे अच्छी लेगी वह कमेंट करके कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नहे हैं तो चैनल को सस्क्राइब जरूर करि छोगी और आप मेरे वीडियो करिएड़ बॉप जरूर प्राइब फवीडियो तो इन तो वाचिछ प्राइब एट वह कमेंट अगर हैं तो जरूर थाएगा जरूर प्राएगा हैं थारूरूर